हेलो हाय नमस्कार। Welcome back to my channel. My name is Rutuja. So जैसे कि मैंने मेरे पिछले वीडियो में बोला था कि आप अगर Interview के लिए जाते हो तो आपका अटायर कैसे होना चाहिए, आपको कैसे लाइक आपको खुद को कैसे प्रेजेंट करना चाहिए, ये मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए ये वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि आपको खुद को कैसे प्रेजेंट करना चाहिए। तो ये वीडियोस में मैं जो भी स्लाइड से छोटे-छोटे वो यहाँ पे जस्ट ऐड करूँगी वीडियो में, तो वो स्लाइड्स पे हम हम डिस्कस करेंगे कि आप खुद को कैसे प्रेजेंट कर सकते हो। Because ऐसे होता है कि आप जब भी Interview में जाते हो ना, सो आपको देख के पहले उनका एक माइंडसेट में रह जाता है कि हाँ ये कैंडिडेट ऐसा है, ये कैंडिडेट ऐसा है, राइट। बातें तो आपकी बाद में होती है, बट जब भी आप इंसान को पहली बार देखते हो तो कुछ उसके बारे में प्रेडिक्शन आपके मन में रहता है। तो जब भी आप Interview के लिए जाओ और आपका पहले मिनट का जो भी उनके ऊपर जो इम्प्रेशन है वो अच्छा अच्छा रहे, अच्छा दिखे, इसलिए आप कैसे कैसे आपको रेडी होके जाना है, आपको कैसे बोलना है, कैसे बात करनी है, कैसे खड़े रहना है, ये सभी चीज़ें हम ये वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो चलिए जानते हैं कि आप एग्जैक्टली आपको कैसे तैयार होके Interview के लिए जाना है।
तो जब भी आप Interview के लिए जाते हो, Interview के लिए बहुत सारे कैंडिडेट्स आए रहते हैं, वो सभी कैंडिडेट्स में हाउ you are better वो आपको दिखाना रहता है। तो जब भी आप Interview के लिए जाते हो आपको फॉर्मल्स जो यूनिफॉर्म है वही पहनना रहता है। गर्ल्स के लिए और बॉयज़ के लिए दोनों के लिए भी फॉर्मल रहता है। उसमें आप ब्लेज़र, शर्ट, पैंट ऐसा लुक कर सकते हो गर्ल्स के लिए, या फिर आप स्कर्ट और शर्ट का भी लुक करके जा सकते हो। और for boys you can wear shirt, pant, if you want you can wear tie और ब्लेज़र ऑल्सो। सो कुछ स्लाइड्स मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है ताकि आपको क्लियरली आइडिया हो जाए कि एग्जैक्टली फॉर्मल्स मतलब आपके आपको कैसे लुक करके जाना है। And if you are going for airline interview then for girls you can prefer a bun और a ponytail also, it will look really good and professional. उसके बाद में जो भी आप मतलब आप वहाँ पे जाने के बाद आप कैसे बिहेव करते हो उसके ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है। जैसे कि मैंने पहले वीडियो में भी बोला था कि आपको ग्रीट करना है, हमेशा फेस पे स्माइल रखनी है। अगर आप स्माइल रखते हो, आप आई कांटेक्ट करके बात करते हो, तो ऑब्वियसली उनको ऐसा लगता है कि हाँ ये कैंडिडेट परफेक्ट है। बिकॉज इन एयरलाइन और इन एविएशन इंडस्ट्री हम ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स के कांटेक्ट में रहते हैं, लोगों के कांटेक्ट में रहते हो। तो अगर आप जैसे कि स्लाइड में देख सकते हो, एक इंसान के दो साइड्स दिखाई दी है, लाइक एक है ओपन बॉडी जेस्चर और दूसरा जो है वो है क्लोज बॉडी जेस्चर। ऑब्वियसली अगर आप क्लोज बॉडी जेस्चर रख के खड़ा रहते हो तो लोगों को लगता है कि you are not interested to talk to them. तो आपको हमेशा ओपन बॉडी जेस्चर रखना है। जब भी आप Interview के लिए जाते हो, आप कैसे बैठते हैं वो भी देखा जाता है। और अगर आप मतलब जब भी Interview के लिए जाते हो, हमेशा याद रखना कि आपको आई कांटेक्ट करके ही बात करनी है। अगर आप नीचे देखोगे, इधर उधर देखोगे तो ऐसा लगेगा कि आप में कॉन्फिडेंस कम है, और अगर उनको ऐसा लगेगा then why they they will hire you, right. So आप में कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी बात है, पर ओवर कॉन्फिडेंस नहीं। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हो कि जो इंसान बैठा है वो उसको ऐसे मतलब देख रहा है जैसे सामने वाले को लगे कि ये कितना रूड है, एरोगेंट है। ऐसा भी हो, नहीं होना चाहिए। तो आपका बॉडी जेस्चर, पोस्चर जो है वो सिचुएशन के हिसाब से रहना चाहिए। जैसे कि आप लास्ट इमेज में देख सकते हैं, और जो लड़की Interview दे रही है, she is smiling, she is sitting straight और वो कॉन्फिडेंटली बैठी है कि सामने वालों को भी उससे इंटरेक्शन करने के लिए अच्छा लगे और वो उसको हायर कर सके। सो, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.